Hello everyone, welcome to let's crack it. तो 15 अगस्त 2020 is over and this is the newspaper dated August 16 2020 और डिस्कस करते हैं क्या क्या आर्टिकल इम्पोर्टेंट हैं। तो चलते हैं। ये देखिए, कल पीएम मोदी जी ने चौहत्तरवें इंडिपेंडेंस डे पर स्पीच दी। तो स्पीच में उन्होंने कुछ अनाउंसमेंट की, इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट आई हुई है। PM announces launch of national digital health mission. तो जो जो चीज़ें इसमें पॉइंट्स दिए हुए हैं फ़िलहाल उन्हें देख लेते हैं और जब ये चीज़ इम्प्लीमेंट होगी तो उसके बाद और डिटेल में देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है launching of national digital health mission that would give every Indian a health identity. तो health आइडेंटिटी कार्ड मिलेगा हर एक इंडिविजुअल को इंडिया के, वेरीफाइबल डिजिटली, जो डिजिटली वेरीफाइड होगा, and will work as each Indians health account. जैसे कि आपका बैंक में अकाउंट होता है ना, सेम ऐसा ही आपका हेल्थ अकाउंट की तरह काम करेगा। अब हेल्थ अकाउंट से क्या मतलब है, उसमें लिखा हुआ होगा आपने जो टेस्ट कराए हैं, आपको कौन सी बीमारी है, उसका आपने कौन कौन सी डायग्नोसिस कराए हैं, आपका मेडिकल ट्रीटमेंट कहाँ चल रहा है, आप किस डॉक्टर से कंसल्ट करते हो, वो सब कुछ उसमें लिखा हुआ होगा और एक हेल्थ आईडी आपको दे दी जाएगी। अभी इसके बारे में प्रधानमंत्री मोदी जी ने इतना ही बताया, लेकिन यहाँ पर आप देखिए, every Indian will be given a health ID which will contain information of what disease one suffer from and what which doctors consulted and what medicines are prescribed. और अदर अगर हम देखें कि और क्या-क्या है इसके अंदर, national health national digital health mission के अंदर, तो यहाँ पर लिखा हुआ है मिनिस्ट्री ऑफ ये, हम्म, क्या था, हम्म, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी और इन सब के द्वारा कुछ जानकारी प्रदान की गई। जैसे कि हेल्थ मिनिस्ट्री ने बताया कि the scheme would first be tested on union territory of Chandigarh, Ladakh, Dadra Nagar Haveli, Daman and Diu, Puducherry और अंडमान निकोबार में पायलट बेसिस पर लागू होगी। और यहाँ पर भी लिखा हुआ है national digital health mission would be a voluntary programme. तो ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि it is a voluntary programme, not a mandatory programme. और ये गैप को कम करेगा जो डॉक्टर्स के बीच, हॉस्पिटल्स के बीच और हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स के और स्टेक होल्डर्स के बीच में होता है। ठीक है, अब सब एक दूसरे की जानकारी रखेंगे और इससे एक इंटीग्रेटेड डिजिटल हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण होगा इंडिया के अंदर। आगे लिखा हुआ है the core building block of N D H M such as health I D बनाई जाएगी, डिजिटल डॉक्टर होगा, हेल्थ फैसिलिटी रजिस्ट्री बनाई जाएगी, ये सब ओन्ड होंगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा। तो अभी तक सिर्फ इतनी ही बेसिक नॉलेज गवर्नमेंट की तरफ से मिली हुई है, तो हमने इस सबको देख लिया। आगे बढ़ते हैं।
Okay, सो या दिस पीएम ने अपने जो कल भाषण दिया था, जो था, उसमें कहा था कि गवर्नमेंट में review the age of marriage of girl. तो पीएम ने अनाउंस किया कि जैसे कि माल न्यूट्रिशन बहुत ज़्यादा होता जा रहा है वुमेंस में, और उन, उनका मोर जो मदर मोर्टेलिटी रेट होता है वो भी काफ़ी हद तक गिर रहा है। तो उस पर सुधार के लिए आ, हमें जो है रीलुक करना होगा age of marriage of women को। तो ये उन्होंने क्यों कहा? क्योंकि निर्मला सीतारमन ने बजट 2020 की स्पीच में ये बात कही थी कि एक टास्क फोर्स बनाई गई थी, उसने प्रपोज किया था कि age of girls entering motherhood in order to lower maternal mortality rates and improve nutritional level. Okay, तो आगे बढ़ते हैं हम कि इसमें और क्या दिया हुआ है। तो ये सब डिसीजन किस लिए लिए जा रहे हैं? क्योंकि एक स्टडी पब्लिश हुई है जो कि Lancet child and adolescent health ने पब्लिश की है, और इसके इनके हिसाब से जो चाइल्ड बोर्न होते हैं इन एडोलेसेंट मदर, जो टेन से उन्नीस साल की ईयर में जो मदर्स बन जाती हैं, जो औरतें होती हैं, उनमें पाँच परसेंट तक स्टंटेड चाइल्ड्स में देखी जाती है, यानी कि शॉर्टर फॉर their age, अपनी एज के हिसाब से वो थोड़े शॉर्ट होते हैं, तो ये स्टंटेड उनमें देखी जाती है। जो मदर्स बन जाती हैं ट्वेंटी से ट्वेंटी फोर एज में, उनमें ग्यारह परसेंट तक स्टंटेड देखी जाती है, जो एडल्टेड मदर्स द्वारा बॉर्न चिल्ड्रन होते हैं उनकी तुलना में। ठीक है, इन्होंने आगे लिखा हुआ है children born to adolescent mother also had ten percent point higher prevalence of lower weight as adult mothers. तो इन्होंने ये भी लिखा है कि अगर एडल्ट मदर से भी पैदा हुआ है तो भी टेन परसेंट तक वेट की प्रॉब्लम आ सकती है। और फर्दर मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है वो बहुत हाई होता चला जा रहा है, और जो माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम है काफ़ी ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। और हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल भी अचीव करना है, तो सबके लिए ये सब स्टेप्स लेने पड़ेंगे। जब इम्प्लीमेंट होगा तो ब्रॉड तरीके से देखेंगे, फ़िलहाल जो कुछ दिया हुआ था इतना काफ़ी है। आगे चलते हैं। ये वाला आर्टिकल फर्स्ट पेज पर ही देख लिया, <clears throat> सॉरी। यहाँ पर के पी शर्मा ओली जो नेपाल के प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा है कि हम बायलैटरल टाइज करना चाहते हैं, हम पीस एग्रीमेंट करना चाहते हैं। अभी आपको पता होगा कि नेपाल में कार्टोग्राफिक वार चल रही थी, नेपाल बार बार मैप्स को बना रहा था कि ये काला पानी का इशू हमारा है और ये सब इश्यूज़ हमारे हैं, तो सबको लेकर के अब नेपाल ने कहा है कि हम पीस टाइज करेंगे, जब होंगी तब देखी जाएगी, फ़िलहाल आपको न्यूज़ में रहना चाहिए। आगे बढ़ते हैं।
ये देख लेते हैं। गवर्नमेंट ने आत्मनिर्भर भारत सेल्फ रिलायंट इंडिया जो है चालू किया, तो उसमें फर्स्ट प्रॉब्लम देखने को मिली है कि चाइना के साथ जो हमने बैन किए अपने चीज़ें की इम्पोर्ट्स कम करेंगे वगैरह वगैरह, तो उसमें क्या प्रॉब्लम पहली देखने को मिली वो यहाँ सामने आई। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, India does not have the technology, plants, infrastructure to manufacturing chemical in a cost effective and less polluting manner. तो इंडिया के पास ना टेक्नोलॉजी है, ना ऐसे प्लांट्स हैं, ना इंफ्रास्ट्रक्चर है कि वो केमिकल्स को प्रोड्यूस कर पाए। Manufacturers are unable to meet the price at which they are produced in China. तो जो ड्रग्स वगैरह होती हैं, जो इसेंशियल्स होते हैं, इंग्रेडिएंट्स होते हैं किसी भी ड्रग को बनाने के लिए, वो सब हम चाइना से इंपोर्ट करते थे। लगभग सत्तर परसेंट हमारा इंपोर्ट चाइना से होता था इन सब के लिए। हमारे पास इसकी कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, वो सब हम कम करना चाह रहे हैं, तो सेल्फ रिलायंट इंडिया की तरफ जाना है तो इन सारे इशूज़ को सॉर्ट करना होगा। आगे लिखा हुआ है, solvent and chemicals manufacture cost in India are over पंद्रह percent more than of China. तो फिफ्टीन परसेंट ज़्यादा कॉस्टलियर चीज़ हम चाइना से बना रहे हैं जितनी कि वहाँ से आती थी। आगे लिखा हुआ है यहाँ पर, it is almost entirely dependent on China for chloroquine and hydroxychloroquine. Report edit, report ने बताया कि क्लोरोक्वीन और हाई एच सी क्यू एस जो कि कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट में पहले बताई गई थी, हम एंटायरली डिपेंडेंट हैं चाइना के ऊपर इसके लिए। और आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। यह है, India had nearly stopped manufacturing several key active pharmaceutical ingredient, यानी कि ए पी आई। इंडिया ने लगभग स्टॉप ही कर दिया है मैन्युफैक्चरिंग करना जो इंग्रेडिएंट्स हैं, तभी तो हम चाइना के ऊपर सत्तर परसेंट तक और नियरली एंटायरली डिपेंडेंट हैं। ओके, आगे देखते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, India depends on China for sixty seven percent of chemical intermediaries and A P I that is needed to manufacture drug and export. तो जो हमें एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स बनाने हैं उसके लिए हम सिक्सटी सेवन परसेंट डिपेंडेंट हैं। फर्दर जो बाकी का बचा हुआ है वो यूनाइटेड स्टेट से आता है या इटली से आता है इंडिया की पूर्ति के लिए। तो यहाँ पर ये पहली प्रॉब्लम आत्मनिर्भर और सेल्फ रिलायंट इंडिया में हमें देखने को मिली। चाइना के साथ जो क्लैशेस चल रहे हैं उनको किस तरीके से इकोनॉमिक इम्पैक्ट डाल रही हैं वो चीज़ ये हमें यहाँ देखने को मिल रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। या this news is also important. कल के न्यूज़पेपर में आया था कि अरुणाचल प्रदेश को अपनी टू ऑटोनोमस काउंसिल्स जो उन्होंने 2004 में बनाई थी उनको रिवाइवल करने के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है। और देखते हैं आज इन्होंने क्या किया है। यहाँ पर लिख रहा है नाइन मेंबर की कमेटी बनाई है अरुणाचल प्रदेश ने, किस लिए? Creation of two autonomous councils in the state. Autonomous councils शेड्यूल सिक्स के अंदर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई हैं। अभी अरुणाचल प्रदेश में जो भी ट्राइब्स वगैरह हैं या जो भी एरियाज़ हैं वो फिफ्थ शेड्यूल के द्वारा गवर्नड होते हैं। तो इसमें सेंटर जो है स्टेट को ऑर्डर दे सकती है क्या क्या इम्प्लीमेंट करना है। तो बेसिकली सेंटर का रूल रहता है, गवर्नर्स की पावर ज़्यादा रहती है। लेकिन जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होती हैं जिसमें कि ये अरुणाचल प्रदेश भी डिमांड कर रहा है, तो उसमें प्रत्येक ट्राइबल्स को अपना ऑटोनोमस रीजन, उसके लॉज वहाँ पर सब कुछ लागू करने के लिए दिया जाता है, उनको पूरी स्वतंत्रता वहाँ पर दी जाती है। ठीक है, तो देख लेते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। इशू क्या है? On the issue related to constitutional safeguard for the indigenous people of the state. तो कुछ जो इथनिक ग्रुप्स हैं अरुणाचल प्रदेश के, उनके लिए कुछ सेपरेट जो है ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स बन जाएं सिक्स्थ शेड्यूल के अंदर, तो वहाँ पर उनका ही रूल चलेगा। ओके, आगे देखते हैं क्या लिख, ये देखिए पर लिखा हुआ है larger ethnic group such as the Nyishi group and the Galo group inhabitants central part में रहते हैं अरुणाचल प्रदेश के। और कंसर्न क्या है इनका, bid to revive the demands of Mon Autonomous Council. Important is Mon Autonomous Council and Patkai Autonomous Council. तो दो ऑटोनोमस काउंसिल जो इन्होंने 2004 में बनाई थी, उनके लिए ये अभी डिमांड कर रहे हैं कि उनका रिवाइवल करो और ये जो नियासी ट्राइब है और गालो ट्राइब है इनको मेन स्ट्रीम में लाओ और इनको ऑटोनोमस प्रदान करो। यहाँ पर लिखा हुआ है the assembly had in 2004 adopted a resolution for the creation of MAR and PAC के लिए 2004 में रिजोल्यूशन आया था। अभी क्या स्टेटस है? Arunachal Pradesh is a fifth schedule state where indigenous communities do not enjoy the kind of rights their counterparts in north eastern state. तो ये अभी फिफ्थ शेड्यूल में है और इंडिजीनियस कम्युनिटी अपने राइट्स को एंजॉय नहीं कर पाती, सेंटर का इनडायरेक्टली जो है इन्वॉल्वमेंट रहता है, तो उसके लिए इन्हें यहाँ पर ही परेशानी हो रही है और इसीलिए जाना चाह रहे हैं सिक्स्थ शेड्यूल स्टेट्स में, जहाँ ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल इन्हें दी दी जाएगी। ओके, आगे बढ़ते हैं। या दिस आर्टिकल इज़ इम्पोर्टेंट. आपको पता है कि प्रकाश भूषण केस में जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट का, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा जो है डिस्कशन हुआ इसके ऊपर और ये सब बातें बताई गई कि सही हुआ या गलत। तो यहाँ पर लिखा हुआ है सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि suo motu contempt power is inherent. Suo motu means अपने आप, अपनी इच्छा से जो अगर हम इनिशिएशन करते हैं किसी कंटेम्प्ट केस का, तो वो हमारी इनहेरेंट पावर है, इसके लिए हमें किसी भी कंसेंट की ज़रूरत नहीं है अटॉर्नी जनरल की। तो आर्टिकल जीएस पेपर टू के हिसाब से इम्पोर्टेंट है।
कि सुप्रीम कोर्ट की जो ऑटोनोमोसिटी है या फिर उनकी जो डिग्निटी है उसके ऊपर ये आर्टिकल आ सकता है। तो देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। इसमें कुछ आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट दिए हुए हैं, जैसे कि आर्टिकल 129 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन दिया हुआ है, तो ये प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है। देखते हैं क्या दिया हुआ है। Prior consent of the Attorney General of India is not required to suo motu initiate the inherent contempt powers of the Supreme Court. तो इन्होंने बताया, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अटॉर्नी जनरल की पावर और अटॉर्नी जनरल का कंसेंट लेने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर हम कंटेम्प्ट पावर को अपनी फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि ये हमारी सुओमोटो पावर है और हमें इनहेरेंट की गई है। एक थ्री जज बेंच ने जजमेंट दिया, अरुण मिश्रा उसको लेड कर रहे थे। उन्होंने कहा कि suo motu contempt power of the top court is drawn from article 129 से हमें ये मिलती हैं, जहाँ पर कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट एक कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है और इसे पावर है to punish the contempt of itself. Okay, तो ये आर्टिकल यहाँ पे इम्पोर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है प्री के पेपर में, ठीक है। The contempt of court act 1971 लागू हुआ था, जिसके द्वारा दो तरह के कंटेम्प्ट दिए गए, एक सिविल और एक क्रिमिनल। वो सब हम एक सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे, या फिर आपने पिछली वीडियोस देखी हो तो उसमें दिया हुआ है। ये कैन इन्होंने कहा कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1971 लिमिट करता है power of the court, limit नहीं करता है पावर ऑफ द कोर्ट की। ये सिर्फ प्रोवाइड करता है कि क्या-क्या किस तरीके से कंटेम्प्ट इनिशिएट होगा। इनिशिएशन जो है वो हमारा इनहेरेंट अधिकार है, किस तरीके से प्रोसीजर ये डिफाइन करता है। इन्होंने बताया कि जो प्रशांत भूषण केस में उनके ट्वीट्स हुए थे उसमें हमने सुमोटो ही एक्शन लिए थे। The lawyer was found guilty of contempt on Friday, है ना, आपको पता है इनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस लगा है, टू थाउजेंड रुपये फ़ाइन और प्रिजनमेंट है कुछ समय के लिए। अब यहाँ लिखा हुआ है as far as the suo motu petitions are concern there is no requirement of consent of any body. किसी भी बॉडी की रिक्वायरमेंट की कोई ज़रूरत नहीं है, चाहे वो अटॉर्नी जनरल हो, because the court is exercising the inherent power to issue the contempt. It is equally well settled that once the court take cognizance the matter is purely between court and the contemptor. Okay, ये लिखा हुआ है कि हम जो ये सब शुरू करेंगे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग्स, ये सब रूल ऑफ लॉ के हिसाब से होंगी, इन पे नेचुरल जस्टिस का पूरा ध्यान रखा जाएगा, ये जस्ट एंड फेयर होंगी। ऐसे ही नहीं होगा कि किसी भी बात को उठाकर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस लगा। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी सफाई दी, उन्होंने कहा कि सुओमोटो पावर जो इनिशिएट करना वो हमारा इनहेरेंट राइट है और उसके लिए हमें किसी की भी रिक्वायरमेंट कंसेंट की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ये आर्टिकल आपका जीएस पॉइंट को भी से अच्छा हो गया। आगे चलते हैं।
या this article decoding Supreme Court verdict on daughters right, तो इसको यहाँ पर ना पढ़ते हैं। आ, कल ही एक वीडियो अपलोड हुई है Hindu succession amendment act 2020, 12 मिनट की वीडियो है, आप देख लेना, लिंक इसके नीचे पड़ा हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। या दिस आर्टिकल, इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे क्योंकि इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि इसराइल का फॉर्म हुआ, पहले जो फ़िलिस्तीन है वो कब फॉर्म्ड हुआ, 1971 में क्या हुआ, 1948 में क्या हुआ और अब क्या हुआ है, और अरब इराक बार क्या होती है, तो उसके सब के बारे में, और जो अरब और इसराइल की वॉर हुई थी उन सब के बारे में, इथनिक जो ग्रुप्स में लड़ाई हुई थी उसके सब के बारे में एक सेपरेट वीडियो बनाई जाएगी, उसमें ये आर्टिकल कवर किया जाएगा। ओके, यहाँ पर देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। हर्डल्स टू नागा पीस। आपको पता है नागालैंड में अलग इशू चल रहा है। नागालैंड में जो पॉलिटिकल पार्टी है N S C N I M, वो अपना एक सेपरेट स्टेट चाहते हैं, अपना एक सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन चाहते हैं और अपना एक सेपरेट फ्लैग चाहते हैं। तो पीस टॉक्स नहीं हो पा रही हैं क्योंकि इंटरलोक्यूटर जो थे आपके गवर्नर आर एन रवि, उनको हटाने की demand N S C N I M ने की है और उनको रिमूव कर दिया जाएगा जल्दी ही। यहाँ पर लिखा हुआ है जैसे दो हज़ार nineteen seven, nineteen ninety seven से पीस टॉक शुरू हुई थी N S C N I M और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बीच में। 2015 में पीस टॉक हुई, उस पीस टॉक में क्या था वो अभी नीचे है, उसको बताएंगे। लेकिन अब जो लेटेस्ट जो इशू हुआ है वो ये हुआ है कि N S C N I M ने रिमूव करने की मांग की है कि गवर-, नागालैंड के जो गवर्नर हैं आर एन रवि, जो गवर्नमेंट के और इसके बीच में इंटरलोक्यूटर का काम कर रहे थे, उनको रिमूव किया जाए क्योंकि वो पीस टॉक में एक हर्डल डाल रहे हैं। ओके, तेईस ईयर ओल्ड पीस टॉक को वो रोकने की कोशिश कर रहे हैं या उसमें एलिजली ट्वीकिंग कर रहे हैं। अब जो क्या ट्वीकिंग वगैरह है वो सब इस आर्टिकल में दी गई है, उसको देख लेते हैं। अब ये दिया हुआ है जुलाई 2019 में गवर्नर बने रवि, मिस्टर रवि जो है गवर्नर बनाए गए नागालैंड की। अक्टूबर 2019 में उन्होंने प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी से, वैसे तो वो पीस टॉक के बारे में ही थे जैसे ही लिखा हुआ है, as a centre interlocutor mister Ravi ने साइन किया frame agreement in the presence of prime minister Narendra Modi. But क्या हुआ कि इन्होंने कहा था कि हम एग्रीमेंट कराएंगे पीस एग्रीमेंट, पर अक्टूबर 2019 में इन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया N N S C N I M के ख़िलाफ़ और कहा कि ये जो ये जो टॉक्स हो रही हैं, ये जो सब हो रहा है, ये इमेजिनरी कंटेंट है, ठीक है। इन्होंने N S C N I M को थोड़ा गुस्सा दिला दिया। इन्होंने कहा कि N S C I M को कुछ नहीं चाहिए, पीस टॉक वगैरह कुछ नहीं चाहिए, उसे चाहिए नागा नेशनल फ्लैग, उसे चाहिए नागा ये ज़ाबो यानी अपना कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। और गवर्नमेंट को ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा और एन एस सी एन यही चाहती है। अब एन एस सी एन को लगा कि ऐसा तो पीस टॉक हो ही नहीं पाएगी क्योंकि ये तो सब इन्होंने गलत कह दिया। अब जून में क्या हुआ 2020 में N S C I M ने अपना बदला ले लिया, took offence to Mister Ravi's letter. इन्होंने कहा कि अब हम आर्म्ड गैंग बन गए हैं और अब हम एक रनिंग पैरेलल गवर्नमेंट चलाएंगे, अब कोई पीस टॉक वगैरह नहीं होगी, ठीक है। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। ये लिखा हुआ है कि फ्रेमवर्क एग्रीमेंट था क्या, हुआ क्या था। तो 3 अगस्त 2015 में I N S C N ने रिसोल्व करना चाहा Naga issue government of India के साथ एग्रीमेंट करके, बट बोथ साइड ने सीक्रेसी बना करके रखी कि क्या क्या साइन हुआ वो सब मार्केट में नहीं दिया गया। ओके, नवंबर 2017 में फिर से टॉक हुई क्योंकि अब ये नया ग्रुप जो था एन एन पी जीज, ये in come in the picture. This agreement made the peace talk process inclusive but created suspicion, ठीक है, कि जियोपॉलिटिकल लाइन और ट्राइबल्स का क्या हुआ इस तरीके की। आगे बढ़ते हैं। तो जो दो टू थाउजेंड फिफ्टीन में एग्रीमेंट हुआ था उसमें क्या कहा गया था? उसमें कहा गया था कि हम एक दूसरे की shared sovereignty between India and the Naga homeland उसको रेस्पेक्ट करेंगे, प्रोवाइड करेंगे an enduring inclusive new relationship of peaceful coexistence, और हम पीसफुल कोएग्जिस्टेंस बनाए रखेंगे। अब मिस्टर रवि ने जो अपना स्टेटमेंट जारी किया था उन्होंने इस न्यू वर्ड को हटा करके उन्होंने इसकी जगह पर जो है ये वर्ड लिख दिया ओरिजिनल। ओके, उन्होंने शेयर्ड सोवरेनिटी इस सबको इसमें डाल करके और इसको मैनिपुलेट करके इस तरीके से प्रेजेंट किया कि क्लैशेस और ज़्यादा बढ़ जाएं। तो उसके लिए अब N S C N I M ने कहा है कि इनको पद से हटा दिया जाए। आगे देखते हैं क्या हुआ। नागालैंड ने अपना इंडिपेंडेंस डे मनाया अगस्त 14 को। उन्होंने कहा कि हम कभी इंडिया के साथ मर्ज नहीं होंगे, यानी कि यहाँ पर ये मुद्दा थोड़ा सा गर्मा गया और अब ये थोड़ा और ज़्यादा डिस्टर्ब करेगा इंडिया की सोवरेनिटी को। आगे लिखा हुआ है कि एन एस ओ ये है N S C N I M, इनका जो आइडिया है ग्रेटर नागालिज्म का। मैंने बताया कि ये एक सेपरेट स्टेट चाहते हैं, सेपरेट फ्लैग चाहते हैं, सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन। तो जो ये सेपरेट स्टेट चाहते हैं वो है ग्रेटर नागालिज्म, यानी कि इनके नागालैंड के चारों तरफ जितने भी एरिया में नागा नागाज रहते हैं उस एरिया को सब एक जगह मिलाया जाए और ग्रेटर नागालिज्म बना दिया जाए। अब इसमें जो आते हैं वो आते हैं अरुणाचल प्रदेश का कुछ हिस्सा, असम का कुछ हिस्सा, मणिपुर का, और इधर जो म्यांमार आपका पूरा देश है उसका कुछ हिस्सा ये अपने पास रखने की, और उसमें कहते हैं कि इसको ग्रेटर नागालैंड बना दिया जाए। अब चीफ में, अब यहाँ पर जैसे ये हुआ, असम ने मना कर दिया कि असम में इस तरह का कुछ नहीं होगा, हम एक इंच भी ज़मीन किसी को नहीं देंगे। जैसे यहाँ लिखा हुआ है even an inch of land Assam government ने कहा। इसी प्रकार से अभी दो दिन पहले अरुणाचल प्रदेश का भी स्टेटमेंट आया था कि यहाँ पर कोई भी नागा इनहेबिटेंट नहीं है अरुणाचल प्रदेश में, तो आपको जो कुछ भी बनाना है अरुणाचल प्रदेश को उसमें एक्सक्लूड कर दो। ओके, तो इस तरह की टॉक्स अभी चल रही हैं, देखते हैं क्या निष्कर्ष निकलता है। ओके, यहाँ पर ये फिर से एक दूसरा article verdict on women's right of property आया हुआ है। What is the coparcenary property, Supreme Court ruling, inheritance issue, तो ये सब कवर कर दिया गया है इस वीडियो में। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, देख लेना, चैनल पर ही पड़ी हुई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। बस तो ये आपकी वीडियो आज का पूरा ख़त्म हुआ सेशन, और बस ठीक है, तो पढ़ाई चालू रखिए भाई, और इसमें जो जो फिर अपडेट्स आते रहेंगे वो सब मिलते रहेंगे। और इजरायली अरब पे एक सेपरेट वीडियो तैयार हो रही है, वो शायद कल शाम तक डल जाएगी। ठीक है, तो ये डिस्कशन आपका ख़त्म हुआ The Hindu टुडे का, और चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लेना, और कुछ कमियां लगी हों तो कमेंट सेक्शन में बता देना। ठीक है, ओके बाय।